गाइस इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि अगर आपके व्हाट्सएप में वेरिफिकेशन कोड नहीं आ पा रहा है तो आप उसे कैसे सॉल्व करेंगे। अपना व्हाट्सएप में जब अकाउंट बनाते हैं तो मोबाइल नंबर इंटर करते हैं, लेकिन यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड जो होती है वो नहीं आ पाती हैं, तो फिर आप कैसे इसे सही करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं, शुरू से लास्ट तक देखें तब आप समझेंगे। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद क्या करना है ध्यान से देखेंगे। सेटिंग में चले जाएँगे और सेटिंग में जाने के बाद सबसे पहले आप देख लेंगे SIM card and mobile network में कि जो सिम आपने, जो नंबर आपने व्हाट्सएप में डाला, इंटर किया है, वो सिम एक्चुअली में इसमें लगी हुई है या नहीं लगी हुई है। तो पहला नंबर ये, और दूसरा नंबर कि उसमें इनकमिंग मैसेज या कॉलिंग अभी चालू है या किसी वजह से बंद है, वो चेक कर लेंगे। और इसके बाद आप क्या करेंगे कि चले जाएँगे बैक, और बैक जाने के बाद आप क्या करेंगे कि आप चले जाएँगे अपने ऐप्स में। यहाँ पे सेटिंग में ऐप्स होता है, ऐप्स में जाएँगे और इसके बाद जाएँगे आप मैनेज ऐप्स में, और मैनेज ऐप्स में जाने के बाद आप क्या करेंगे कि आप सर्च बार में जाएँगे और वहाँ पे टाइप करेंगे, क्या टाइप करना है, व्हाट्सअप। जैसे आप व्हाट्सअप यहाँ पे टाइप करते हैं तो टाइप पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको क्या करना है कि क्लियर डाटा पे जाके क्लियर कैच कर देना है और फोर स्टॉप पे जाके फोर स्टॉप कर देना है। और इसके बाद क्या करना है, इसके बाद यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेस पे जाना है और इन तीनों को अनचेक करके फिर से चेक कर देना है और ओके कर देना है। और यहाँ पे ऐप परमिशन पे जाना है और ऐप परमिशन पे जाने पे इन सारी तमाम ऐप, यहाँ जो अप्लाई है ये है सब परमिशन को यहाँ से अलाउ कर देंगे और डिने होगा तो और अलाउ फ़ोन है इसको भी अलाउ कर देंगे। और अलाउ करने के बाद आप क्या करेंगे, बैक आके अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करेंगे और ये स्टार्ट करने के बाद आपका जो है ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा और आपका अच्छे तरीक़ा से ये वर्क करने लगेगा। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें ताकि इस तरह की और भी वीडियोज़ हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो गाइज़ फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, take care.